म्यूजिकल हैकर चैनल में आपका स्वागत है। मैं sunil kumar आज फिर से आपके लिए लेकर हाजिर हूं एक इंटरेस्टिंग वीडियो। तो आज मैं हूं कुरुक्षेत्र में सेक्टर 17 में। तो कुछ टाइम पहले यहां पर Mi store open हुआ है। तो आज हम चलेंगे स्टोर में और जानेंगे किस तरह के प्रोडक्ट हमें स्टोर में देखने को मिल जाएंगे, साथ के साथ किस तरह की सर्विस ये स्टोर प्रोवाइड करता है और क्या प्राइस रेंज में हमें इस स्टोर से प्रोडक्ट मिलते हैं, वो सभी बातें हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो जानने के लिए देखते रहिए इस वीडियो को। तो अब मैं आ चुका हूँ Mi store के अंदर। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं इस स्टोर के ओनर के साथ या फिर मी पार्टनर के साथ। दरअसल सामने सर बैठे हैं, तो सर का नेम है रोहित शर्मा और मैं सर से मिल लेता हूँ। तो उसके बाद हम बात कर लेते हैं इस स्टोर में किस तरह के प्रोडक्ट रहते हैं, उन सब प्रोडक्ट का सर ओवरव्यू एक बार हमें दे देंगे। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह के प्रोडक्ट यहाँ पर अवेलेबल हैं।
आइए मैं आपको अपना स्टोर दिखाता हूँ जो मी एक्सक्लूसिव स्टोर है और हमारे पास क्या क्या प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं ये भी आपको बताता हूँ।
तो चलिए सर के साथ इन सभी प्रोडक्ट का या फिर जो mi store पर प्रोडक्ट हैं उनका ओवरव्यू ले लेते हैं।
ये हमारा बिजनेस बैकपैक है जो कि बहुत बढ़िया एक एग्जीक्यूटिव बैग है। अपने डेली यूजेज के लिए आप इसको डेली कम्यूट में ले सकते हैं और इसके अंदर हर चीज़ के लिए आपकी डेली यूजेज के गैजेट्स के लिए अलग अलग कंपार्टमेंट्स दिए गए हैं। और सबसे बेटर, अगर आप इसके अंदर एक पॉकेट दी गई है जो लगभग एक तरह का थर्मोस्टेट टाइप का मटेरियल है। इसके अंदर अगर आप अपने कुछ भी गीला स्टफ रखते हैं तो वो पानी अंदर नहीं जाएगा। प्लस आप इसके अंदर कोल्ड ड्रिंक की बोतल डाल देते हैं तो कुछ टाइम तक, कुछ नॉर्मल टाइम से ज़्यादा वो ठंडी रहेगी या गर्म है तो गर्म रहेगी। ये इसके अंदर मटेरियल स्पेशल लगा हुआ है। ये हमारा कैजुअल बैग है जो कि लगभग 900 रुपये की रेंज में आता है। ठीक है, सबसे सस्ता 900 रुपये का है।
मतलब सबसे सस्ता बैग आपके पास ये है।
ठीक है, ये डेली यूजेज में कॉलेजेस के बच्चे या कोचिंग वगैरह पे जाने के लिए वो यूज़ में डेली यूज़ के अंदर लेते हैं। और ये हमारा कैजुअल बैग है, ये लगभग 1300 रुपये की रेंज में है। इसे भी आप अपने डेली यूज़ में यूज़ करते हैं। तो हमारी जो बैग की रेंज है, casual bag plus business bag अगर वो करें तो वो 900 रुपये से शुरू होके लगभग 1600-700 की रेंज तक जाती है। उसके बाद हमारा आ जाता है ये लगेज। ये स्पेशल मटेरियल से बना हुआ है जो कि मार्केट में इस रेंज के प्रोडक्ट से बढ़िया है और सस्ता भी है। ठीक है, इसके अंदर एक स्पेशल की फीचर है जो कि एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ के पास होती है।
ये कई बार ऐसा होता है कि एयरपोर्ट अथॉरिटीज़ को हमें ये लगता है कि बैग के अंदर कुछ प्रोहिबिटेड आइटम है, तो वो क्या करते हैं, अगर वो नहीं खुलेगा, आप दूर हो तो वो इसको काट देंगे, बट ये की उनके पास होती है, इसको वो खोल के चेक कर सकते हैं, आपका बैग सेफ एंड सिक्योर है, आपका स्टफ इसके अंदर पड़ा रहेगा। उसके बाद ये स्मार्ट वे स्केल है, इसके अंदर आप अपना बॉडी स्कैन कर सकते हैं, जिसके जो ऐप के थ्रू आपके मोबाइल से कनेक्ट होगा और आपका पिछले 10-15 बार का डाटा सारा कैलकुलेट करेगा, आपकी क्या कैलोरीज थी, क्या आपका वेट गेन हुआ, क्या लेस हुआ, कितना लगभग आपके उसमें पानी है शरीर में, वो सब कुछ ये बताएगा। उसके बाद आती है हमारी LED TV की सीरीज़। ये हमारे पास 32 इंच से शुरू होकर और 55 इंच तक जाती है। 32 इंच, 43 इंच, 49 इंच और 55 इंच। और ये हमारे सारे LED pro models में आते हैं जो कि पूरी तरह स्मार्ट LEDs हैं। इनके अंदर 1 GB से लेके 2 GB तक की रैम है और 8 GB internal memories है। इनको आप लैन से कनेक्ट कर सकते हैं और ब्रॉडबैंड से कनेक्ट कर सकते हैं, वाईफाई के थ्रू चला सकते हैं, आप वायर इंटरनेट से कर सकते हैं और साथ में आप इनके अंदर अपना CPU वगैरह डायरेक्ट अटैच कर सकते हैं। तो सर जो हमारी LED range है वो 13,000 रुपये से शुरू होकर लगभग 41,000 रुपये तक जाती है, ठीक है। और जो हमारा वेट स्केल है ये हमारा लगभग 3,000 रुपये की रेंज में आता है। ये लेटेस्ट अपडेट है। और ये हमारा जो लगेज है ये डिफरेंट साइज़ में आता है जो कि लगभग 3,000 रुपये से लेके 5,000 रुपये के बीच में रहता है। चलिए अब हम आते हैं मी जिस चीज़ के लिए फेमस है इंडिया में और the best seller है वो हमारे मोबाइल फ़ोन्स, उस कंपार्टमेंट की तरफ। लगभग 31% शेयर आज की डेट में MI phones का है आउट ऑफ ऑल कंपनीज। हमारे पास 4,500 रुपये से शुरू होकर और 29,000 रुपये तक का सेट हमेशा अवेलेबल रहता है। MI के जितने भी फ़ोन इंडिया में लॉन्च्ड हैं वो सब हमारे पास एसेसरीज वो सब हमारे पास अवेलेबल होती है। जैसे कि इसके अंदर गो आता है 4,500 रुपये की रेंज में, ये गो है जो कि एंट्री लेवल यूज़र्स के लिए बेस्ट है। उसके बाद रेंज चली जाती है हमारी 6A, जो लगभग एज्ड पर्सनस के लिए या थोड़ा इससे ऊपर रेंज आ जाती है 6A, जो 6,000 रुपये से शुरू होके 7 तक जाता है। उसके बाद आ जाता है Redmi 6, 332 में है, 364 में है ये। और फिर उसके बाद 6 Pro, फिर Note 6 Pro, और उसके बाद 7, Note 7, Note 7 Pro। और हमारा एक मॉडल है जो MI A2 है, ये Android 1 में आता है और बहुत कम फ़ोन इंडिया में Android 1 में अवेलेबल है। और ये हमारा एक सस्ता और बढ़िया फ्लैगशिप मॉडल है।
ये 4 GB 64 GB और 6 GB 128 GB में आता है। उसके बाद हमारी हाई रेंज शुरू हो जाती है जो कि पोको F1 है। ये 20,000 से शुरू होके 29,000 तक जाते हैं अलग अलग वेरिएंट्स के हिसाब से। इसमें 6 GB RAM है, लिक्विड कूल टेक्नोलॉजी में है। स्पेशली जो हैवी गेम्स होती हैं जैसे PUBG वगैरह, उनके लिए है। The master of speed है ये। और इसमें लिक्विड कूल टेक्नोलॉजी है। ये फ़ोन हीट से बचाने के लिए, आप इसको लॉन्ग यूज़ करते हैं काफ़ी टाइम तक तो भी ये फ़ोन हीटअप नहीं होता। इसका प्राइस लगभग 20,000 से शुरू होके और 29,000 तक जाता है। बाकी जो आपको ऑनलाइन ऑफर्स अवेलेबल होते हैं वो सब यहाँ अवेलेबल होते हैं और लगभग वही प्राइस रेंज हमारी रहती है। उसके बाद हमारी एसेसरीज़ हैं। एसेसरी में Mi Band 3 को तो सभी जानते ही हैं, लेटेस्ट फ्लैगशिप और अपडेटेड स्मार्ट वॉच है। इसके थ्रू आप अपनी नोटिफिकेशन वगैरह सब कुछ फ़ोन के थ्रू कनेक्ट हो जाता है। उसके बाद हमारे ब्लूटूथ स्पीकर्स हैं, एडप्टर्स हैं, हमारे पावर बैंक है 10,000 mAh और 20,000 mAh में। अच्छा, और ये हमारे होम security camera 360 degree 180p में है। ये स्मार्ट कैमरा है, इसको आप अपने घर पे लगा दीजिए और ये वाईफाई के थ्रू आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा एक ऐप में। इसके अंदर बारकोड आता है, उस वजह से आप कहीं भी इंडिया में हो तो आप वहाँ बैठ के अपने घर का या जहाँ भी आपने ऑफिस में लगा रखा है आप सारा व्यू देख सकते हैं। इसके एंगल को चेंज कर सकते हैं, 360 डिग्री में कहीं भी इसको घुमा सकते हैं। और प्लस इसके अंदर आप कमांड दे सकते हैं, जो भी आप अपने फ़ोन से कुछ बोलेंगे तो वो उस एरिया में सुनाई देगा, या वो कुछ बोलेंगे तो आप कोई मैसेज देना चाहते हैं तो वो आप इसमें कर सकते हैं। इसमें दो मॉडल आते हैं, एक तो ये है 2700 रुपये का, एक है 2000 रुपये का। ये फ़ोन से घूमता नहीं है, मतलब ये 360 व्यू में नहीं है, स्टिल रहता है। इसको आपको मैनुअली घुमाना पड़ेगा और ये ऑटोमेटिक मोटर लगी हुई है। ये 2700 रुपये का है और ये 2000 रुपये का है। उसके बाद हमारे कार चार्जर्स आते हैं, केबल्स आती हैं, और ये हमारा पेन भी कंपनी ने लॉन्च किया है जो कि बहुत बढ़िया पेन है। प्राइस ये 180 रुपीज़ ओनली।
तो चलिए अब हम रोहित जी से बात कर लेते हैं कि कब ये स्टोर ओपन हुआ, क्या क्या प्रोडक्ट हमें यहाँ देखने को मिल जाते हैं और किस प्राइस रेंज में वो रहते हैं और क्या क्या सर्विस mi store आपको प्रोवाइड करता है। तो रोहित जी बताइए कि ये स्टोर कब ओपन हुआ?
सर ये स्टोर ओपन हुआ था 20 अप्रैल 2019 को। अभी एक महीना हुआ नहीं है, 20 तारीख को एक महीना हो जाएगा। और ये कंपनी का एक्सक्लूसिव रिटेल स्टोर है, मतलब कंपनी की तरफ से है ये, वैसे नहीं है कि माल ला के बेचना, नहीं, ये एक्सक्लूसिव है।
मतलब वैसे मार्केट में कई लोग पोस्टर लगा लेते हैं दुकान पे कि यहाँ मी का स्टोर या मी का स्टॉक अवेलेबल है, तो ऐसा कुछ नहीं है, ये मी का ऑफिशियल स्टोर है।
यस सर, और वो पोस्टर लगाना या सेल करना वो इलीगल है, उसके ऊपर एक्शन हो सकता है। अगर कोई भी हमारे अलावा वो मी का प्रोडक्ट बेचता है तो वो इलीगल है। और मैं तो यही अपील करना चाहूँगा कि कस्टमर को भी उससे नहीं लेना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि क्या पता वो जेन्युइन ही ना हो प्रोडक्ट, आपको आप पैसा लगा रहे हैं और उसके बाद आफ्टर सेल सर्विस ही ना मिले।
ओके सर, और मेरा जो नेक्स्ट क्वेश्चन रहता है कि स्टोर ओपन करने का रीज़न क्या है, क्यों मी ने स्टोर ओपन किया? क्योंकि ऑनलाइन मार्केट में ये काफ़ी नंबर 1 पर है और काफ़ी इनके प्रोडक्ट बिक रहे थे, तो इन्होंने ऑफलाइन स्टोर क्यों ओपन किए?
सर इसके पीछे सबसे पहला तो मोटो कंपनी का ये है कि बेटर कस्टमर सर्विस, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपने प्रोडक्ट पहुंचा सके। आज भी इंडिया में बहुत से लोग ऐसे हैं, एज लगा लो या हमारे गांव की बैकग्राउंड से जो हैं, जहाँ पे ऑनलाइन चीज़ें पहुंच ही नहीं पाती हैं, अवेलेबिलिटी नहीं होती ऑनलाइन या डिलीवरी नहीं पहुंच पाती है।
या फिर डिलीवरी नहीं हो।
उन कस्टमर्स के साथ डील करने के लिए, उनको बेटर सर्विस देने के लिए, प्लस उन तक प्रोडक्ट पहुंचाने के लिए कंपनी की अब पॉलिसी यह है कि ऑफलाइन स्टोर्स लॉन्च किए जाएं।
ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्राइस क्या रहता है प्रोडक्ट का, यानी कि Mi store पर या ऑनलाइन अगर मैं कहूँ जो स्टोर अवेलेबल है mi.com, वहाँ पे जो प्राइस रहते हैं प्रोडक्ट के, क्या उसी प्रोडक्ट पे हमें यहाँ पे मिलेगा?
सर लगभग वो प्राइस सेम है, लगभग सेम है, कुछ थोड़ा बहुत किसी में डिफरेंस होता है नॉमिनल, वो मैटर नहीं करता मेरे हिसाब से। ऑनलाइन जो प्राइस ड्रॉप या कैशबैक ऑनलाइन mi store पर अवेलेबल है वो हमारे यहाँ भी होता है। हाँ कोई
जैसे किसी प्रोडक्ट में यानी कि 100 रुपये या 200 रुपये या 500 रुपये वो डाउन कर दिया जाता है, तो आपके पास वो प्रोडक्ट डाउन ही मिलेगा उसी प्राइस पे।
हाँ डाउन किया, हाँ प्राइस ड्रॉप हुआ तो वो हम, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वो हमारा भी प्राइस उसी हिसाब से, क्योंकि डायरेक्ट कंपनी की ऑनलाइन स्टोर की और हमारी पॉलिसी एक ही है।
ओके ओके ओके।
सिर्फ स्टोर खोलने का मतलब ये है कि ताकि लोग ऑफलाइन जाके फिजिकली चेक करके प्रोडक्ट, उनको विश्वास हो कि हाँ ओके है। अब कई कंपनी हाँ
हाँ, क्योंकि कुछ लोगों को विश्वास नहीं होता कि ऑनलाइन कभी फ्रॉड ना हो जाए हमारे साथ, तो इसलिए ऑफलाइन सेल करना बेटर रहता है।
फ्रॉड ना हो जाए, हाँ ऑफलाइन। अच्छा कई केसेस हमने सुने भी हैं कि हमने कुछ मंगवाया और डिब्बे में कुछ निकला,
कभी ईंट निकल जाती है, आईफोन मंगवाते हैं, कुछ इस तरह की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है।
ऐसी फेक फर्म्स हैं बहुत सारी, तो लोगों का विश्वास जमता जमता फिर वो उस चीज़ को मैटर करता है ना। कुछ लोग ऐसे हैं मेरे पास आते हैं कि हम तो सर महंगा भी मिलेगा तो भी हम ऑफलाइन लेंगे।
ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन सर मेरा रहता है, ऑनलाइन पेमेंट अवेलेबल है या नहीं? क्योंकि कुछ लोग कैश नहीं कैरी करते और उनके पास कार्ड वगैरह होता है, तो आप अपने स्टोर पर ऑनलाइन पेमेंट लेंगे या नहीं?
सर देखिए, ये तो मोदी जी की पॉलिसी थी कैशलेस इंडिया की, और हम इसके साथ बिल्कुल कदम बढ़ा रहे हैं। हमारे पास सारे जो ऑनलाइन जितने भी मेथड्स हैं वो सब अवेलेबल हैं, कैश, क्रेडिट कार्ड, अच्छा डेबिट कार्ड, NEFT, आप पेटीएम कर सकते हैं, UPI कर सकते हैं, गूगल पे कर सकते हैं, हर चीज़ अवेलेबल है।
ओके सर, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो काफ़ी लोग Mi store को देख के यहाँ पे आएंगे कि हमारा मोबाइल फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ गई है, क्या आप रिपेयरिंग भी यहाँ होती है? यानी कि किसी पर्सन का अगर मोबाइल फ़ोन ख़राब हो जाता है, क्या यहाँ पे ठीक हो जाएगा वो मोबाइल फ़ोन?
सर ये क्वेश्चन आपका बहुत बढ़िया, मेरे पास बहुत लोग आते हैं, वो ये सोचते हैं कि शायद ये सर्विस सेंटर है।
बट ये सर्विस सेंटर नहीं है, ये एक स्टोर है, सेल्स पॉइंट है कंपनी का, हम दूसरी भाषा में कहें तो। स्टोर जो सर्विस सेंटर है वो भी कंपनी खोल रही है, एक्सक्लूसिव सर्विस सेंटर। जैसे अब पहले जो सर्विस सेंटर थे वो एक किसी भी बंदे ने ले लिया और 3-4 कंपनी का सर्विस सेंटर का वो काम कर रहा है। अब एक्सक्लूसिव खुल रहे हैं। अब जैसे कुरुक्षेत्रा में खुल रहा है गीता द्वार के पास, वहाँ पे एक्सक्लूसिव वो थोड़े दिनों में शायद ओपन होने वाला है या हो जाएगा। तो MI के जितने भी प्रोडक्ट्स रहेंगे वो सबकी सर्विस वहाँ से प्रोवाइड की जाएगी।
ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सर ने बता ही दिया कि ऑफ़र पीरियड में प्राइस अप डाउन होता रहेगा, यानी कि अगर आपका कोई प्रोडक्ट है मी स्टोर पर, mi.com पर, अगर कोई 600 रुपये का प्रोडक्ट है, अगर कोई सेल चल रही है वहाँ पे वो 500 रुपये का हो जाता है, तो मी स्टोर से ऑफलाइन भी वो आपको 500 रुपये का प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन रहता है, लॉन्च के बाद प्रोडक्ट कब मिल जाएगा हमें?
सर जो भी प्रोडक्ट नया लॉन्च होता है वो maximum within 7 to 10 days हमारे पास अवेलेबल हो जाता है।
जैसे कि मी का कोई भी मोबाइल फ़ोन या गैजेट लॉन्च होता है, मान लीजिए 14 तारीख को लॉन्च हुआ और 18 या 20 को उसकी सेल आएगी, तो उसके लगभग विद इन अ वीक आपको वो प्रोडक्ट मी स्टोर पर ऑफलाइन मिल जाएगा।
Yes sir.
तो मेरा एक क्वेश्चन ये रहता है, क्योंकि मी ने काफ़ी सारे प्रोडक्ट ग्लोबली लॉन्च किए हुए हैं, जैसे कि चाइना में या फिर और कंट्री में, क्या वो प्रोडक्ट इंडिया में मिल जाएंगे या फिर ऑफलाइन जो स्टोर है अपना ये यहाँ पे ये प्रोडक्ट मिल जाएंगे?
सर यहाँ पर मी स्टोर में जो हमारा स्टोर है, यहाँ पे जो इंडिया में लॉन्च प्रोडक्ट हैं ऑलरेडी या जो आगे फ्यूचर में लॉन्च होंगे वो प्रोडक्ट्स यहाँ मिलेंगे।
यानी कि mi.com जो इनकी वेबसाइट है, उस वेबसाइट पर जो प्रोडक्ट अवेलेबल है सिर्फ वही प्रोडक्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे।
इंडियन वर्जन जो है।
ठीक है सर।
और जो मेन पर्पस जो मैं आपको बताऊं कंपनी का स्टोर्स खोलने का, एक ये भी जो उन्होंने पॉइंट रखा है कि मी के आप सबको पता है जनरली हम चले ब्लैक मार्केटिंग बहुत चल रही है, ऑनलाइन मंगाते हैं, मान लो 14,000 का सेट लिया वो 15 या 16 का दे देंगे। उसमें क्या है ना तो बिलिंग आपके नाम पे है, ठीक है ना, आपको ये पता होता है किसने मंगाया था और आगे कहाँ जा रहा है।
हाँ,
उसमें दोनों ही पार्टीज़ खतरे में हैं, उसका भी गलत यूज़ हो सकता है और उसने जिसने तो पैसे लगाए हैं उसका तो है ही है, ठीक है।
क्योंकि जब कोई मी का प्रोडक्ट लॉन्च होता है, ज़्यादातर Redmi Note 5 Pro और Redmi Note 7 Pro, इन दोनों मोबाइल फ़ोन में ये प्रॉब्लम आई कि ये कस्टमर तक नहीं पहुंचे, क्योंकि ब्लैक मार्केट होने के कारण, और इसमें एक 48 मेगापिक्सल का कैमरा है तो लोग इसको ख़रीदना चाह रहे थे, तो लोगों ने सोचा कि क्यों ना इसकी ब्लैक मार्केट की जाए, तो उन्होंने इसको ब्लैक किया। लगभग 1,500-1,500 रुपये इसकी ब्लैक मार्केट की है, जो मैंने मार्केट से पता लगा।
हाँ सर ये ऐसा है, मैंने भी सुना है, ठीक है। पर हमारे यहाँ ये है जो भी हमारा प्राइस है वो आपको आपके नाम से प्रोडक्ट मिलेगा, बिलिंग आपके नाम से होगी, ठीक है। आपको ये नहीं है कि बिल 10,000 का और आपको 12,000 रुपये में चीज़ मिल रही है, जैसा बाज़ार में होता है। आपने 12,000 दे दिए, आपको अगर 10,000 का बिल है और आप 10,000 ही पे कर रहे हो तो आपको बिल भी 10,000 का मिलेगा और वो विद GST मिलेगा।
मतलब ये ब्लैक मार्केटिंग रोकने की तरफ कंपनी का बहुत अच्छा स्टेप है।
तो चलिए सर, अब ये बताइए, अगर कोई कस्टमर या फिर यूज़र आपके स्टोर तक आना चाहे तो वो आपके स्टोर को कैसे फाइंड करेगा?
हमारे स्टोर तक पहुंचने के लिए हमारा स्टोर बहुत ही ईजिली रीचेबल है, ठीक है। जैसे आप मान लीजिए कुरुक्षेत्र में पिपली से आते हैं, तो पिपली से आप मेन रोड से अंदर आ रहे हैं तो आपको रेलवे फ्लाईओवर मिलेगा। वो क्रॉस करने के बाद राइट हैंड पे जस्ट 100 मीटर आगे चलने के बाद आपको संत निरंकारी भवन दिखेगा। उसके बिल्कुल सामने रोड गई है जो कि डिवाइड करती है गीता कॉलोनी और सेक्टर 17। उस रोड के ऊपर हमारा स्टोर है, पार्क के बिल्कुल सामने। इसको LIC building road भी बोला जाता है और सेक्टर 17 के बिल्कुल अपोजिट गीता कॉलोनी में।
सेक्टर 17 में। और अगर आप नहीं समझ में आया ये एड्रेस तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको एड्रेस प्रोवाइड कर दूंगा कि किस तरह का ये एड्रेस रहता है, और आपको एक लिंक भी दे दूंगा ताकि मैप से आप आसानी से स्टोर को फाइंड कर सकें।
मैं आप सभी व्यूअर्स को ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि मेरे छोटे भाई sunil kumar का चैनल है म्यूज़िकल हैकर, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और ये आपका भाई, मेरा भाई ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ कर सके और आगे बढ़ सके। Thank you.
अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और कुछ इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल the musical hacker को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इन फ्यूचर मैं आपके लिए लेकर आता रहूँगा कुछ इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो। तो हंसते रहिए, हंसाते रहिए।